नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज शाम आईपीएल में मुकाबला है दो बड़ी टीमों का, जहां एक तरफ लखनऊ सुपर जायंट्स होगी, वहीं दूसरी तरफ पंजाब किंग्स की टीम होगी, जहां पे शिखर धवन की वापसी टीम में सबसे बड़ा सवाल है। सैम करन ने पिछले मुकाबले में बोला था कि हो सकता है अगले मुकाबले में पंजाब किंग्स की टीम का हिस्सा शिखर धवन हो सकते हैं और अपनी कप्तानी की कमान संभाल सकते हैं, क्योंकि शोल्डर इंजरी से शिखर धवन जूझ रहे थे और पिछला तीन मुकाबला उन्होंने पंजाब के लिए नहीं खेला है, जो कि सबसे बड़ा कंसर्न है पंजाब की टीम के बैटिंग लाइनअप के लिए। वहीं लखनऊ की बात करें, पिछले मुकाबले में अगर आप gujarat titans के साथ मुकाबला देखें, लो स्कोरिंग मैच रहा था। वहां लखनऊ अच्छी शुरुआत के बाद आखिर में जाके जो लास्ट के छह ओवर जिस हिसाब से गुजरात ने गेंदबाजी की थी, वहां लखनऊ के बल्लेबाज बिल्कुल कामयाब नहीं हुआ और वो मुकाबला लखनऊ लो स्कोरिंग मुकाबला हार गई थी। अगर आज आप अपनी फैंटेसी में बनाते हैं, मैं दोबारा से आपके साथ आ गया हूं, मैं अनुभव मिश्रा, और आपको बताऊंगा कि कौन से वो ग्यारह खिलाड़ी होंगे जो आपको अपनी टीम में रखने चाहिए, जो आपको इस फैंटेसी इलेवन में बेहतरीन पॉइंट्स अर्न करके दे सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे, जहां पे केएल राहुल कप्तान होंगे। बल्लेबाजों से शुरुआत करते हैं तो आपको चार नाम दिखाएंगे यहाँ पे बल्लेबाजी यूनिट में, जहां पे सबसे पहला नाम टीम के कप्तान केएल राहुल का, मनन वोहरा, निकोलस पूरन और क्विंटन डिकॉक। देखिए, क्विंटन डिकॉक को अभी तक टीम में जगह नहीं मिली है। मुझे लगता है अगर क्विंटन डिकॉक आज का मुकाबला खेलते हैं तो आज क्विंटन डिकॉक का दिन हो सकता है। सामने पंजाब किंग्स की टीम है, उनके सामने रिकॉर्ड्स अच्छा है, तो अगर क्विंटन डिकॉक को टीम में जगह मिलती है तो वो बेहतरीन पिक हो सकते हैं। केएल राहुल, देखिए केएल राहुल बल्लेबाज बहुत अच्छे हैं, अच्छी फॉर्म में भी चल रहे हैं, लेकिन पिछले मुकाबले में अगर आप इनका स्कोर कार्ड देखें तो जिस हिसाब से इनकी स्ट्राइक रेट पे बात की गई थी कि बहुत स्लो खेल रहे हैं, और सिर्फ पिछले मुकाबले में नहीं, अगर आप पूरा आईपीएल सीजन इस बार उठा के देखें, स्कोर पहले नहीं आ रहे थे, लेकिन जब स्कोर आना शुरू हुए हैं तो स्ट्राइक रेट बहुत बड़ा कंसर्न है। इकसठ गेंदें खेल के मात्र अड़सठ रन बनाना टी ट्वेंटी में, मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो एक एक्स्ट्रा प्रेशर टीम के ऊपर, दूसरे बल्लेबाजों के ऊपर और खुद खिलाड़ी के ऊपर जरूर लाता है। तो मुझे लगता है केएल राहुल, अगर आप इन पे आज भरोसा जताना चाहते हैं कि आज के मुकाबले में ये चलेंगे, बिल्कुल रख सकते हैं, क्योंकि केएल राहुल और शिखर धवन अगर खेलते हैं तो उस टीम से तो ये चुनाव थोड़ा सा टफ होगा। लेकिन मेरा अगर पर्सनल ओपिनियन देखा जाए तो मैं शिखर धवन के साथ जाना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने लगातार स्कोर करा है, अच्छे टच में, हालांकि तीन मैच के ब्रेक के बाद वापसी कर रहे हैं, मुश्किल होता है वापसी करना, लेकिन शिखर धवन हमेशा से ऐसा करते आए हैं और आज भी उनका दिन बेहतरीन हो सकता है इस मुकाबले में। तो केएल राहुल का अगर आप फैन हैं बिल्कुल रख सकते हैं, भरोसा जताते हैं तो रख सकते हैं, लेकिन शिखर धवन आपके पास दूसरी टीम में मौजूद हैं, ये विकल्प आपको ध्यान रखना होगा। साथ ही निकोलस पूरन है, अच्छे पॉइंट्स अर्न करके दिए हैं अभी तक टीम के लिए। पिछला मुकाबला कुछ खास नहीं रहा था, सात गेंदों में मात्र एक रन निकले थे, लेकिन उसके पहले अगर आप मुकाबले देखें तो उन्नीस गेंदों में चौंसठ रन की पारी याद आती है। इसी आईपीएल सीजन में काफी लाजवाब थी। तेज स्ट्राइक रेट से रन बनाते हैं, पिच बॉलर गेंदबाज किसी को ध्यान में नहीं रखते, अगर इनका दिन है बल्ला चल गया तो चल गया, तो ऑलराउंडर के लिए सबसे बेहतरीन पिक हो सकते हैं।
आपके लिए। और अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो आपके पास दीपक हुड्डा है, मार्कस स्टोइनिस हैं, Krunal Pandya, Krishnappa Gowtham, Ayush Badoni, Kyle Mayers, Karan Sharma, Romario Shepherd, Daniel Sams, Prerak Mankad, Yuzvendra Chahal. देखिए प्रेरक मानकंद को पिछली बार लखनऊ की टीम ने इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे लाया था, जहां लो स्कोर मुकाबला था। मुझे लगता है यहां से आपके लिए सबसे बेहतरीन पिक जो होंगे वो होंगे मार्कस स्टोइनिस और क्रुणाल पांड्या। काइल मेयर्स अगर आपको अपनी टीम में प्रभसिमरन सिंह दूसरी तरफ नहीं रखना, देखिए उनकी परफॉर्मेंस कुछ बेहतरीन चल नहीं रही है, तो काइल मेयर्स और मार्कस स्टोइनिस और क्रुणाल पांड्या आपके लिए बेहतरीन पिक हो सकते हैं। काइल मेयर्स आपको गेंदबाजी में भी अच्छा विकल्प देते हैं, खास तौर से जब पावर प्ले की गेंदबाजी में वो गेंदबाजी करते हैं तो वो एक एडेड एडवांटेज ये प्लेयर अपने साथ लेके इस टीम में आता है। देखिए करण शर्मा अच्छे गेंदबाज हैं और मारियो शेफर्ड भी अच्छे गेंदबाज हैं, लेकिन ऑलराउंडर्स की वजह अगर आप देखें ऑलराउंडर्स की जो टीम में जगह बनती है, मुझे लगता है यहाँ नहीं इनकी जगह होगी, क्योंकि दूसरी टीम में भी आपके पास एक लाजवाब ऑलराउंडर मौजूद है जिसका नाम है सैम करन और बेहतरीन खिलाड़ी हैं, अच्छी टच में दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ से मार्कस स्टोइनिस, क्रुणाल पांड्या और आपके पास काइल मेयर्स के अच्छे विकल्प मौजूद हैं जिनको आप अपनी टीम में ले सकते हैं। अगर आप गेंदबाजी की बात करें, आपके पास देखिए सबसे पहला जो बड़ा नाम है रवि बिश्नोई का आता है। रवि बिश्नोई हालांकि अगर पिछला मुकाबला उठा के देखें तो वहाँ पे काफ़ी महंगे साबित हुए थे। Hardik Pandya इनके खिलाफ लाजवाब हिटिंग करी थी, थोड़े एनिमेटेड भी साबित हो गए थे, मुझे लगता है उनके सामने चार ओवर में उनचास रन, वो भी उस ग्राउंड पर जहाँ इनसे उम्मीदें जताई जा रही थी। अभी तक सीजन भी कुछ खासा अच्छा गया नहीं है, लेकिन अगर आप ये भी देखें कि दूसरी टीम में बल्लेबाज कौन से मौजूद है, वहाँ पर शिखर धवन है आपके पास, अगर भानुका राजपक्षे एशियाई खिलाड़ी श्रीलंका के बेहतरीन लाजवाब बाएं हाथ के बल्लेबाज अगर वो खेलते हैं तो वो भी स्पिन अच्छा खेलते हैं। प्रभसिमरन सिंह स्पिन अच्छा खेलते हैं, हालांकि परफॉर्मेंस से थोड़ा जूझ रहे हैं। लियम लिविंगस्टोन परफॉर्मेंस अभी तक दो मुकाबले खेले निकल के नहीं आई है, लेकिन अगर उनका दिन होगा तो वो भी ऑन टारगेट रवि बिश्नोई को ले सकते हैं। लेकिन वहां पे मार्क वुड मुझे लगता नहीं आज के मुकाबले में उपलब्ध होंगे, क्योंकि पिछला काफी मुकाबला मिस कर रहे हैं और आईपीएल के लास्ट चरण में मार्क वुड आपको लखनऊ की टीम के साथ दिखाई नहीं देंगे। तो मुझे लगता नहीं कि मार्क वुड अगर आज टीम में खेलने वाले हैं, इसलिए आपके पास यहाँ पे सबसे जो बेहतरीन विकल्प हो सकता है वो है नवीन उल हक। खिलाड़ी को टीम में जगह मिली और इन्होंने कॉन्स्टेंटली परफॉर्म करके दिखाया है लखनऊ की टीम के लिए, तो मुझे लगता है ये आपके लिए बेहतरीन पिक हो सकते हैं। तो नवीन उल हक, अमित मिश्रा का एक्सपीरियंस आपको जरूर काम आएगा, तो रवि बिश्नोई के ऊपर अमित मिश्रा का अपर हैंड जरूर होगा आपको अपने फैंटेसी इलेवन में रखने के लिए। तो ये थी आपके लिए लखनऊ सुपर जायंट्स की फैंटेसी इलेवन की टीम, जहां पे आप Quinton Nicholas Pooran, KL Rahul, Krunal Pandya, Marcus Stoinis, Kyle Mayers, Amit Mishra और नवीन उल हक के साथ जा सकते हैं। और इसके बाद हम देखेंगे पंजाब की टीम कि वहां से वो कौन से खिलाड़ी हैं जो आपको अपनी टीम में रखने चाहिए, आप रख सकते हैं, जो आपको फैंटेसी 11 में बेहतरीन पॉइंट्स अर्न करके देंगे। तो ये रही मेरे पीछे पंजाब किंग्स की टीम, जहां शिखर धवन की टीम है। हालांकि पिछले कुछ मुकाबले वो खेल नहीं पाए हैं अपनी शोल्डर इंजरी के कारण। सैम करन उनके जगह पर कप्तानी कर रहे हैं टीम की। आज बहुत उम्मीदें जताई जा रही हैं कि शिखर धवन आज के मुकाबले में टीम में वापसी कर सकते हैं। तो अगर शिखर धवन खेलते हैं तो वो सबसे बेहतरीन पिक हो सकते हैं। प्रभसिमरन सिंह मुझे लगता नहीं, क्योंकि आपके पास काइल मेयर्स दूसरी टीम से अगर आप लेते हैं तो वो भी आपके लिए ओपन करेंगे। भानुका राजपक्षे अगर ये खेलते हैं तो उनकी टीम में जरूर बेहतरीन जगह बनती है। जितेश शर्मा मिडिल ऑर्डर में अच्छा प्रदर्शन लगातार करते आए हैं, अच्छी हिटिंग करते आए हैं, तो मुझे लगता है आप इनके ऊपर रिलाई कर सकते हैं। बाकी अगर आप बल्लेबाज देखें, Harpreet Bhatia, Matthew Short, Raj Bawa, Shahrukh Khan, performance निकल के नहीं आई। शाहरुख खान ने एक मैच में परफॉर्म करा था। मैथ्यू शॉर्ट से पंजाब की टीम को बहुत उम्मीदें थी, टीम में जगह भी दी गई, बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन पंजाब ने ट्राई करे लेकिन कुछ भी काम नहीं आया।
तो यहाँ से सबसे जो सेफ पिक होंगे आपके आज फैंटेसी इलेवन के लिए, वहाँ पे शिखर धवन हो सकते हैं, भानुका राजपक्षे अगर टीम में जगह मिलती है तो वो हो सकते हैं, साथ के साथ जितेश शर्मा हो सकते हैं। मैथ्यू शॉर्ट मुझे लगता है अगर आज ये मुकाबला ये खेलते हैं तो ये भी आपके लिए अच्छा कर सकते हैं। अभी तक कुछ अच्छा करके आए नहीं हैं तो इन पे आप पूरी तरह से रिलाई नहीं कर सकते हैं। तो मैथ्यू शॉर्ट अगर आप रखना चाहते हैं तो टीम में बिल्कुल रख सकते हैं जितेश शर्मा की जगह। ऑलराउंडर्स की बात करें, सिर्फ एक बड़ा नाम सैम करन, उसके बाद सिकंदर रजा। सिकंदर रजा की एक परफॉर्मेंस आई थी, अपनी टीम को जिता के वहां से ले गए थे, तो वो भी आपके लिए पास बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। लेकिन दूसरी टीम में आपको ये देखना होगा आपके पास कृणाल पांड्या का भी विकल्प मौजूद है, तो अगर आप कृणाल पांड्या के साथ जाते हैं तो सिकंदर रजा को ड्रॉप करना होगा, सिकंदर रजा के साथ जाते हैं तो कृणाल पांड्या को ड्रॉप करना होगा, क्योंकि अगर आप दोनों खिलाड़ी ले सकते हैं तो फिर आपके पास सैम करन का विकल्प शायद से ना बचे। तो आपके पास सैम करन और मार्कस स्टोइनिस दो फास्ट बॉलर ऑलराउंडर्स हो सकते हैं बल्लेबाजी के साथ। साथ ही स्पिन डिपार्टमेंट में आप सिकंदर रजा और कृणाल पांड्या, आप जिनको भी अपनी टीम में रखना चाहते हैं रख सकते हैं। मुझे लगता है कृणाल पांड्या आज के ट्रैक पे ज़्यादा बेहतरीन साबित हो सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो कागिसो रबाडा और नेथन एलिस दो ऐसे गेंदबाज हैं जो पंजाब की गेंदबाजी यूनिट की रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं, क्योंकि अर्शदीप सिंह जो सबसे मेन की बॉलर हैं पंजाब की टीम के लिए, उनके बाद इन दोनों में से किसी एक का ही चुनाव होना है, या तो कागिसो रबाडा मुकाबला खेलने वाले हैं या नेथन एलिस। अब देखने वाली बात होगी इन दोनों में मुकाबला खेलता कौन है। तो आप अर्शदीप सिंह बिल्कुल आप उनकी बिना सोचे आप उनको अपनी टीम में रख सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से उन्होंने अभी तक स्टंप तोड़े हैं वो बहुत लाजवाब गेंदबाजी कर रहे हैं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस लेके आते हैं। इंडिया को इंटरनेशनल लेवल पे एक्सपीरियंस जो उन्होंने रिप्रेजेंट करा उसका एक्सपीरियंस उन्होंने आईपीएल में पूरी तरह से इस्तेमाल किया और अच्छी परफॉर्मेंस टीम को लगातार निकाल के दे रहे हैं। तो मुझे लगता है अर्शदीप सिंह, कागिसो रबाडा और नेथन एलिस, इन दोनों में से किसी एक को आप अपनी फैंटेसी में चूज कर सकते हैं। अगर आप राहुल चहर के साथ जाना चा-, चाहते हैं स्पिन में, क्योंकि वो सबसे लाजवाब, देखिए अभी तक राहुल चहर जो इंपैक्ट लेके आते हैं, जो नाम लेके एंट्री करते हैं मैच में, अभी तक उस हिसाब से परफॉर्मेंस निकल के नहीं आई है। आपने मुंबई के साथ इनको खेलते देखा होगा, अच्छी परफॉर्मेंस करी थी कुछ सालों पहले। तो मुझे लगता है अभी राहुल चहर का वो परफॉर्मेंस आया नहीं है, लेकिन आप इनको पर रिलाई जरूर कर सकते हैं अगर आप उनको अपनी टीम में रखना है तो। हरप्रीत बरार आप इनके फैन हैं, बिल्कुल रख सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं अर्शदीप सिंह और कागिसो रबाडा और नाथन एलिस के बीच में इनका कोई टीम में कोई जगह बनती है, क्योंकि आपके पास लखनऊ के भी तेज गेंदबाज मौजूद हैं, जहां पे नवीन उल हक जैसा एक बेहतरीन तेज गेंदबाज उनकी टीम में भी है। तो ये रही पंजाब की टीम। इसके पहले आपने देखी लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। आज देखने वाली बात होगी इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला जीतता कौन है। और अगर आप भी अपने फैंटेसी इलेवन में टीम बनाते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं कि आपने अपने फैंटेसी इलेवन में किसे पिक करा है और कौन खिलाड़ी आपको लगता है जो आपको फैंटेसी इलेवन में ज़्यादा पॉइंट्स देके जा सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।